Hello friend, welcome back to my channel. Today we are going to talk about how to find duplicate value in a list. Video start करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का topic. So let me open my S T S. तो हमारा प्रोग्राम है किसी भी लिस्ट से duplicate वैल्यू को फाइंड करना। तो सबसे पहले मैं एक लिस्ट बना लेता हूं जो कि स्ट्रिंग का है, और मैं ये स्टैटिक लिस्ट ले रहा हूँ, यूजर से इनपुट नहीं ले रहा हूँ। तो ये मेरा एक लिस्ट बन गया जिसमें मैंने जीत दो बार डाला है और राम दो बार डाला है और एक मोहन है। तो यहाँ पे हमारे पास जीत और मोहन duplicate है। यहाँ पे एक और वैल्यू ले लेता हूँ मैं श्याम। अब हम क्या करेंगे, एक नया सेट बनाएंगे। इस ये सेट बनाने के बाद अब मैं क्या करूंगा, इस लिस्ट का सारा एलिमेंट को उठाऊंगा वन बाय वन और इस सेट में इंसर्ट करूंगा। सबसे पहले मैं जीत को उठाऊंगा, सेट में इंसर्ट करूंगा, वो इंसर्ट हो जाएगा। फिर मोहन को उठाऊंगा, सेट में डालूंगा, वो इंसर्ट हो जाएगा। पर जब मैं जीत को इंसर्ट करने जाऊंगा तो वो इंसर्ट नहीं होगा, और जब वो इंसर्ट नहीं होगा तब हम उसको प्रिंट कर देंगे कि वो duplicate है। तो चलिए उसका लॉजिक लिखते हैं। हम हम अपने लिस्ट को पहले स्ट्रीम में कन्वर्ट कर देते हैं। इसके बाद हम filter मेथड का यूज करेंगे क्योंकि हमें फिल्टरिंग अप्लाई करना है। ये जो मेरा सेट है, सेट में हम ऐड करेंगे एन को, और अगर ये ऐड नहीं होगा तब हम इसको Collect कर लेंगे किसी एक। अब मैं इसको Collect कर लूंगा एक सेट में। इसको मैंने सेट में कन्वर्ट कर, सेट में कनेक्ट कर लिया। अब इसके बाद मैं चाहूँ तो इसको सेट में होल्ड कर लूँ या फिर डायरेक्ट मैं प्रिंट कर लूँ। तो मैं फॉर ईच मेथड का यूज करके इसको प्रिंट करता हूँ। System dot out double चलिए तो अब इसको हम समझते हैं। ये तो ये जो मेरा Set में ऐड मेथड है, अगर मैं इस ऐड मेथड को ओपन करूं तो इसका रिटर्न टाइप बुलियन है। अगर हमारा Set में डेटा इंसर्ट हो जाएगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो ये false रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे मैं एक ये कर रहा हूँ कि Set.add एन, अगर ये फर्स्ट टाइम आएगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, क्योंकि जब ये जीत इस पे इंसर्ट हो जाएगा। मोहन को भी हम इंसर्ट करेंगे तो वो भी इंसर्ट हो जाएगा, लेकिन जब दोबारा जीत को मैं इस Set में इंसर्ट करूंगा तो ये false रिटर्न करेगा। और आगे मैंने नेगेशन का सिंबल लगाया है जो कि इसको ट्रू कर देगा false को, और जैसे ही ये ट्रू हो जाएगा तो ये आगे जाके एक Set में इंसर्ट हो जाएगा। और ये सारे ऐसे ऐसे करके लास्ट में मेरा राम भी एक बार Set में इंसर्ट हो जाएगा। जब मेरा ये Set रेडी हो जाएगा तो फॉर ईच मेथड का यूज करके वो Set प्रिंट हो जाएगा। तो चलिए इसको रन करके देख लेते हैं। तो हमारा जीत और राम प्रिंट हुआ। अब चलिए एक बार यहाँ पे मोहन भी ले लेते हैं। मोहन को इंसर्ट करने के बाद अब हम इसको रन करते हैं। अब यहाँ पे मोहन आ गया। अब हम इसमें एक और बार जीत डाल देते हैं, मतलब जीत हमारा तीन बार है। तो पहले बार जब ये इंसर्ट नहीं होगा तो ये इसमें ऐड हो जाएगा, फिर जब तीसरे बार भी नहीं होगा तो इसमें ऐड कर देगा। पर ये मैं कलेक्टर्स डॉट टू सेट किया हूँ, तो Set में duplicate अलाउ नहीं होता है, इसीलिए वो एक ही बार देगा। रन करके देख लेते हैं। तो ये मेरा आउटपुट आया। ये तो मैं ये बता रहा हूँ कि कौन कौन सा एलिमेंट duplicate है, पर आपको ये भी पूछ सकते हैं कि उसका हम अकरेंस भी बताइए कि वो कितनी बार duplicate है। ये मैं मैप का यूज करूंगा, अभी के लिए इसको हटा देता हूं। तो मैं यहाँ एक मैप का यूज करूंगा जिसको मैं स्ट्रिंग कामा इंटीजर लेता हूं। तो मैंने यहाँ पे मैप बना लिया है। अब मैं क्या करूंगा, मैप का एक फीचर है कि अगर आप मैप में कोई duplicate की इंसर्ट करेंगे तो वो उसके वैल्यू को अपडेट कर देगा। तो मैं इसी फीचर को यूज करूंगा अकरेंस फाइंड करने के लिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ये जीत को मैं मैप में इंसर्ट कर, पहले मैं जीत को एज ए की इंसर्ट करूंगा हर एक वैल्यू को। तो जो भी है सारा मैं उसको एज ए की इंसर्ट करूंगा। तो सबसे पहले मैं जीत को उठाऊंगा, इंसर्ट करूंगा और डिफॉल्ट वैल्यू इसका वन डाल दूंगा मैं वैल्यू में।
फिर मोहन को मैं चेक करूंगा इसमें प्रेजेंट है या नहीं, तो अगर प्रेजेंट नहीं है तो मैं इंसर्ट कर दूंगा डिफॉल्ट वैल्यू वन के साथ। अब मैं जीत को उठाऊंगा, फिर से चेक करूंगा प्रेजेंट है कि नहीं, तो फर्स्ट टाइम में वो प्रेजेंट था तो मैं उसको गेट करूंगा अगर प्रेजेंट है तब। अगर प्रेजेंट नहीं है तो मैं तो डायरेक्ट वन से इंसर्ट कर दूंगा, अगर प्रेजेंट नहीं है तो मैं उसको गेट करूंगा और उसका ये जो वैल्यू है उसमें प्लस वन करके फिर से इंसर्ट कर दूंगा। तो पहले तो वन था, पर मैं जब फिर से वन ऐड करके इंसर्ट करूंगा तो वो टू हो जाएगा। तो आइए चलिए फॉर लूप का यूज करते हैं और देखते हैं कैसे करेंगे। अब मैं यहाँ पे सबसे पहला मेरा एक इफ कंडीशन बनेगा, if map dot contains की, और ये हमारा हो जाएगा वैल्यू। अगर मैप हमारा वैल्यू को कंटेंस करता है तब तो मैं गेट करके करूंगा, और इस, इसका जो एल्स पार्ट होगा उसमें मैंने बोला था अगर वो प्रेजेंट नहीं है तब तो मैं डायरेक्ट मैप में इंसर्ट कर दूंगा। मैप डॉट पुट वैल्यू और वन। तो मैंने आपको बोला था अगर डेटा प्रेजेंट नहीं है तब तो मैं वन से इंसर्ट कर दूंगा, अगर डेटा प्रेजेंट है तब मैं क्या करूंगा, मैप डॉट पुट वैल्यू तो रहेगा ही, पर यहाँ पे मैं करूंगा मैप डॉट गेट। अब मैप डॉट जब मैं गेट करूंगा तो इसका ये वैल्यू मिलेगा वन टू जो भी रहेगा उसमें प्लस वन कर दूंगा। और इस फॉर लूप के बाद मैं यहाँ पे सिस आउट को यूज कर लेता हूँ, मैप को प्रिंट कर देता हूँ। चलिए अब इसको रन करके देखते हैं। तो श्याम एक बार, मोहन दो बार, जीत तीन बार, राम दो बार। आइए देखते हैं ये कैसे काम करता है। तो सबसे पहले जीत आएगा, जीत इसमें चेक करेगा कंटेंट्स है या नहीं, तो फर्स्ट टाइम कंटेंट्स नहीं है तो वो एल्स ब्लॉक में आएगा, जीत वन के साथ इंसर्ट कर देगा। फिर मोहन आएगा, मोहन भी चेक करेगा वो कंटेंट्स करता है कि नहीं, तो वो कंटेंट्स नहीं करेगा तो फिर से मोहन के लिए भी वन से साथ इंसर्ट कर देगा। फिर हमारा जीत आएगा और जीत ये कंटेंट्स करता है तो ये एल्स ब्लॉक में ना जाके इफ ब्लॉक में जाएगा और मैप डॉट पुट करेगा वैल्यू, वैल्यू हमारा जीत है, और मैप डॉट गेट करेगा तो इसको वन मिलेगा। जब इसको वन मिलेगा और वन प्लस वन टू हो जाएगा तो अब इसको वैल्यू को रिप्लेस कर देगा, जीत कामा टू कर देगा।
और ये जब तीसरी बार आएगा तो मैप में फिर से इंसर्ट करेगा जीत, और यहाँ पे मैप डॉट जब गेट करेगा तो ये टू हुआ रहेगा, तो यहाँ पे टू मिलेगा, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। तो अब ये थ्री को इंसर्ट कर देगा, मतलब जीत कामा थ्री इंसर्ट हो जाएगा। तो इसी तरह से आपका आउटपुट यहाँ पे आपको मिलेगा जीत थ्री, राम दो बार, मोहन दो बार, श्याम एक बार। तो यहीं पे हमारा वीडियो खत्म होता है। Thank you for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।